Hello friends, today we are going to study a very interesting way to do the multiplication of any digit number. किसी भी डिजिट नंबर का किसी भी डिजिट नंबर के साथ मल्टीप्लिकेशन बड़ी आसानी से इस इंटरेस्टिंग मेथड के साथ की जा सकती है। हम स्टार्ट करने जा रहे हैं टू डिजिट नंबर से। सबसे पहले 27 को 35 से मल्टीप्लाई करके देखते हैं इस मेथड से किस तरीके से किया जा सकता है। सबसे पहले करना क्या है, मेथड ध्यान से समझिए। इस नंबर को देखिए, टू डिजिट नंबर है तो दो कॉलम्स लेंगे। जितने डिजिट नंबर फर्स्ट वाला होगा उतने ही कॉलम्स लेने हैं और सेकंड इधर जितने डिजिट नंबर है उतने ही क्या लेने हैं, रोज लेने हैं। तो मेरे पास दोनों ही टू डिजिट नंबर्स हैं, तो दो रोज और दो कॉलम्स लिए हमने यहाँ पर। तो देखिए क्या करना है हमें, यहाँ पर 27, we are writing 27 here, और यहाँ पर क्या रखें 35। तो सी करना क्या है, सबसे पहले इस सेवन के साथ थ्री को भी मल्टीप्लाई करेंगे, सेवन के साथ फाइव को भी मल्टीप्लाई करेंगे। कैसे करेंगे, करना कैसे है, सेवन थ्री जार क्या होता है, ये seven three jar twenty one होता है, तो करेंगे क्या, टू यहां पर लिखेंगे, वन यहां पर लिखेंगे। और सेवन फाइव जार क्या होता है, थर्टी फाइव, तो थ्री यहां पर, फाइव यहां पर। बड़ा ही इंटरेस्टिंग मेथड है, ध्यान से देखिए। और अब इसकी टर्न आ गई, टू को थ्री से किया कितना आएगा, सिक्स आएगा, तो we will write zero six. और टू को फाइव से करेंगे तो क्या आएगा, टेन, यानी कि वन यहां पर, जीरो यहां पर। बस इतना ही काम करना है। और इसके बाद बड़ी आसानी से ये देखिए आपके पास यहां पर डिफरेंट बॉक्सेस बन रहे हैं। फर्स्ट नंबर पे फाइव, सेकंड पैटर्न देखिए वन थ्री और जीरो, देन टू सिक्स और वन, और लास्ट में ये अकेला जीरो बन रहा है। करना क्या है, ये फाइव एज इट इज लिखना है यहाँ पर, इन सबको ऐड कर देना है। One plus three four, four plus zero four ही रहेगा, तो इसके नीचे क्या आ जाएगा, फोर आ जाएगा। और फिर इनको ऐड करें, six plus two eight, eight plus one nine, तो इसका टोटल नाइन यहां पे लिख लीजिए। और क्योंकि ये जीरो है तो ये जीरो ही रहेगा। आई होप समझ आया होगा। ये five as it is, then one three and zero are added to get four, two six and one, these three are added to get nine, zero as it is. तो आगे क्या करना है, ये देखिए यहां से नीचे की तरफ और यहां से इस तरफ, बस इस तरफ जो सीक्वेंस नंबर्स की बनती है वही हमारा आंसर होगा। क्या बन रहा है, जीरो नाइन फोर फाइव। तो हमें क्या करना है, बस इनकी प्रोडक्ट किसके इक्वल आएगी, नाइन फोर्टी फाइव, क्योंकि स्टार्टिंग में जीरो लिखने की जरूरत नहीं है। Nine forty five is our final answer. Product of twenty seven and thirty five is nine forty five. तो बड़ा ही इंटरेस्टिंग मेथड है, बच्चों को जब करवाया जाएगा तो बच्चे बहुत आसानी से इसको करते हैं और बड़े इंटरेस्ट भी मैथ्स में बनता है ये करने से। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
This question is 273 multiply 49। तो सबसे पहले तो यहाँ पे ये क्लियर है कि इस मेथड में हमें ये ज़रूरी नहीं है कि दोनों ही टू डिजिट्स हों या दोनों ही थ्री डिजिट्स हों। ये देखिए हम थ्री डिजिट नंबर को टू डिजिट नंबर से भी मल्टीप्लाई कर सकते हैं। किस तरीके से 273 में थ्री डिजिट नंबर है तो थ्री कॉलम्स बनाने हैं, 49 टू डिजिट नंबर है तो दो रोज बनानी है। तो बस ये बॉक्स तैयार करके बिल्कुल आसानी से देखिए थ्री फोर ज़ार ट्वेल्व, तो इधर से शुरू करना है, twelve, three nine ज़ार twenty seven. Same way we need to do here, seven four ज़ार twenty eight, seven nine ज़ार sixty three, two four ज़ार एट एंड टू नाइन ज़ार एटीन। तो बॉक्स तैयार है हमारे पास। Now what we need to do, seven as it is, add all these 3 and 2 5, 5 and 2 7, 8 and 6 14, 14 and 8 22, 22 and 1 23। तो 23 जब आया तो 3 यहां पे रखेंगे और 2 को नेक्स्ट बॉक्स में कैरी कर देंगे। Add all this, 2 and 1 3, 3 and 8 11, 11 and 2 13। तो क्या बनेगा, 13 का 3 यहां पर, 1 अगले बॉक्स के साथ कैरी, 1 को 0 में ऐड किया तो we get 1। तो फाइनल आंसर इस फॉर्म में सबसे पहले क्या आएगा, 1, ये देखिए यहां पे लिख रहे हैं 1, then 3, again 3, 7 and 7। So this is our final answer. I hope बहुत आसान लग रहा होगा। Let's move to next question. Now this question is 372 multiply 123. Both are 3 digit numbers, so I'm having 3 columns as well as 3 rows. तो देखते हैं कैसे करते हैं। बिल्कुल सेम मेथड, इधर से शुरू करेंगे। 2 multiply 1 2, I'm writing 0 2 here. 2 twos are 4, so 0 4. 2 threes are 6, 0 6. Let's come here now. 7 into 1 7, so writing 0 7. 7 into 2 14, 7 into 3 21, 3 into 1 3, so writing 0 3.
3 into 2 6, so 0 6, and 3 into 3 9, so writing 0 9. See, it doesn't take time, it's very easy. So what we need to do, this 6 as it is, add all this 4 0 and 1, it is 5. Add all these 2 and 4 6, 6 and 2 8, 8 and 9 17. So what we are going to do, we are writing 7 here and taking 1 carry on this box. Add all these 1 and 6 7, 7 plus 1 8, 8 plus 7 15, 5 here and 1 carry. Add all these 1 and 3 4, remaining are zeros. So 4 writing here and this is 0. So our answer will be like this. We'll start from 4, final answer will be 4, then 5, 7, 5 and 6. So 4 5 7 5 6 is the final answer of this product. Let's move to next question. Look at this question. We are going to multiply now 5 digit number with a 4 digit number. 47823, I'm having 5 digit number here, so we are having 5 columns, right? So here we have 4 digit numbers, so we are having 4 rows here. तो चार कॉलम और चार रोज हमारे पास हैं and we are going to start the multiplication. तो मल्टीप्लिकेशन स्टार्ट करते हैं। 3 twos are 6, 3 sevens are 21, 3 ones are 3 and 3 threes are 9. So one column is completed. Start next, 2 into 2 4, 2 sevens are 14, 2 ones are 2 and 2 threes are 6. From 8 now, 8 7 8 twos are 16, 8 sevens are 56, 8 ones are 8, 8 threes are 24. Next, 7 twos are 14, 7 sevens are 49, 7 ones are 7 and 7 threes are 21. Last, 4 twos are 8, 4 sevens are 28, 4 ones are 4 and 4 threes are 12. Now table is ready. We are going to start addition now.
Nine as it is. इनको ऐड करते हैं six and three nine, four two and one, बाकी तो जीरो है। Adding these we get seven. Then this row one and two three, three and eight eleven, eleven and four fifteen, fifteen and two seventeen, seventeen and six twenty three. तो तीन यहां पर लिखेंगे, टू कैरी करेंगे। Add all these now. Two and two four, four and two six, six and seven thirteen, thirteen and six nineteen and one twenty, twenty and four twenty four. So we will write four here, two carry. Add all these now. Two and one three, three plus four seven, seven and nine sixteen, sixteen plus five twenty one, twenty one and six twenty seven. तो सेवन यहां लिखकर टू कैरी करिए। Add all these then. Two and eight ten, ten plus four fourteen, fourteen and four eighteen, eighteen plus one nineteen. So we are writing nine here and one is carrying. One and two three, three and eight eleven, eleven and one twelve. तो टू यहां पर, one carry, one and zero one. So our answer is ready now. In this sequence let us start writing one two nine seven. Here I am going to write answer one two nine seven. Then four three four three seven nine nine, seven nine and nine. So this is our final answer. तो ये बहुत ही आसान मेथड और इंटरेस्टिंग मेथड आज हमने किया। आई होप सबको डिटेल में अच्छे से समझ आया होगा। हमारे वीडियोस को लाइक और शेयर इसी तरह से जरूर करते रहें। Thank you.